काफ़ी लोगों के लाइफ में investments ही इसके लिए नहीं होती हैं क्योंकि वो हर महीने का एक सिस्टमैटिक। हेलो नमस्ते paycheck प्रोज, मैं हूं manissh ahuuja और यह है Paycheck to Profit India का पहला ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो आपके साथ बात करता है आपके ही financial freedom के बारे में। इस महीने में मैं आपके साथ बात कर रहा हूं budgeting एज अ कॉन्सेप्ट के बारे में। मैंने पिछले video में आपके साथ बात की थी कि budgeting एग्जैक्टली होता क्या है, क्यों आपको इसको ध्यान से देखना चाहिए, इसके आपको क्या फ़ायदे हो सकते हैं। लेकिन इस video में मैं आपके साथ थोड़ा और डिटेल में बात करूंगा कि budgeting करने के आपके लाइफ में फ़ायदे क्या हैं, क्यों आपको ये budgeting जल्द से जल्द शुरू करनी चाहिए। Budgeting का सबसे पहला और सबसे मुख्य फ़ायदा ये होता है कि आपका लाइफ में एक नया डिसिप्लिन आता है। Budgeting आपको फोर्स करता है कि एक डिसिप्लिन के साथ आप अपने सारे खर्चे करें, आप अपने पैसों को अच्छे से मैनेज करें, आप अपने पैसों को अच्छे से इन्वेस्ट करें, ताकि आप सिर्फ एक डिसिप्लिन के साथ नहीं, एक प्रॉपर सिस्टमैटिक मैनेजमेंट के तरीके के साथ अपने पैसों को खर्च कर सकें। आप इतनी मेहनत करके जो अपने paycheck को कमाते हो at the end of the month, उसका अगर आप एक अच्छी तरह से मैनेजमेंट कर सको तो आप अपने सारे एक्सपेंसेस को एनालाइज कर सकते हो, अपने सारे नीड्स को पूरा कर सकते हो और पैसों को अच्छे से कंपार्टमेंटलाइज करके इन्वेस्ट भी कर सकते हो। काफ़ी लोगों के लाइफ में investments ही इसके लिए नहीं होती हैं क्योंकि वो हर महीने का एक सिस्टमैटिक तरीका नहीं रखते हैं। ये आपके सारे एक्सपेंसेस को एक सिस्टमैटिक तरीके से डिवाइड कर देता है। Budgeting का एक और बहुत बड़ा फ़ायदा ये होता है कि over a period of time अगर आप budgeting करते हो तो आपको समझ में आता है कि आप प्रॉबेबली कोई ऐसे एक्सपेंसेस कर रहे हो जो रेगुलेट हो सकते हैं, जो आप कैंसिल कर सकते हो। मे बी कोई ऐसी मेंबरशिप जो अभी आप यूज़ नहीं करते हो, या कोई ऐसा खर्चा जो आप हर महीने कर रहे हो या काफ़ी ऑफन करते हो जो ज़रूरत से ज़्यादा आपके बजट को परेशान कर रहा है। ये तभी ही हो पाएगा जब आपके पास एक प्रॉपर लिखा हुआ रिकॉर्ड हो। लिखा हुआ रिकॉर्ड आपको कैसे हेल्प करता है, मैं उसका एक एग्जाम्पल दे सकता हूँ आपको। अगर आप एक कार या बाइक चलाते हैं तो अगर आप प्रॉपरली मेंटेन करते हो एक रिकॉर्ड कि आपने पेट्रोल कितने का भराया था या डीजल कितने का भराया था और उस हिसाब से आपकी गाड़ी या बाइक ने आपको कितना माइलेज दिया था, कितने किलोमीटर्स या माइल्स आपकी वो कार चली थी, तो over a period of time उन दोनों रिकॉर्ड से आपको पता चलता है कि आपके व्हीकल का प्रॉपर माइलेज कितना है, जिससे आप अपने महीने का खर्च फ्यूल का मैनेज कर सकते हो। एक और दूसरा तरीका है जिसमें आपको एक सिस्टमैटिक तरीका का एक टेबल हेल्प करता है, वो ये है कि आपका जो क्रेडिट कार्ड बिल आता है उसमें आपका छोटे से छोटा एक्सपेंस रिकॉर्डेड होता है हर महीने का। तो अगर आप जब वो क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट देखते हो तो आपको समझ में आता है कि ये सब्सक्रिप्शन के लिए हर महीने इतने पैसे जा रहे हैं, ये पैसे आपने इस ग्रोसरी स्टोर में खर्च किए, इस मॉल में खर्च किए, इस मूवी को देखने में आपका और आपकी फैमिली का इतना खर्चा हो गया। तो ये सारा सिस्टमैटिक तरीका आपको हेल्प करता है चीज़ों को रेगुलेट करने के लिए। अब इमेजिन कीजिए अगर आपके सारे एक्सपेंसेस रेंट से लेके घर के काम वाली बाई के खर्चे से लेके आपके मूवीज़ और रेस्टोरेंट्स के खर्चे, अगर सारे एक जगह पे रिकॉर्डेड हो तो over a period of time आप एक पैटर्न बना सकते हो, आप उस पैटर्न के हिसाब से अपने investments बढ़ा सकते हो और इसके बहुत सारे फ़ायदे आप निकाल सकते हो। ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रीज़न है कि आपको budgeting क्यों करनी चाहिए। अगर आपको budgeting को लेकर या अपने फाइनेंसेस को लेकर, पैसों को लेकर कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट्स में ज़रूर पूछे या आप मेरे साथ डायरेक्टली सोशल मीडिया पे भी कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप मेरा video पहली बार देख रहे हैं तो मैं आशा करता हूं आपको ये video पसंद आया होगा। अगर आपको ये video पसंद आया है तो प्लीज़ इस video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए या मेरे पेज को फॉलो कीजिए। और मेरी आपसे दरख्वास्त रहेगी कि प्लीज़ इस video को आप अपने सोशल मीडिया चैनल्स पे शेयर करें। मैं चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये वीडियोस देखें और अपने financial freedom के बारे में, अपने investments के बारे में, अपने पैसों के बारे में सीखें और अपना इन्वेस्टमेंट ग्रो कर कर अपना financial freedom पा सके। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी आने वाले अगले video में। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए, अपने चाहने वालों का ध्यान दीजिए और खुश रहिए। कचिंग।